इतिहास अपने आप को दोहराता है और इस बार इतिहास फिर से एक बार अपने आप को दोहराने वाला है 26 दिसंबर 2021 को बिहार दरोगा 2213 PT एग्जामिनेशन के रूप में। जी हाँ दोस्तों, दो साल पहले यानी कि 22 दिसंबर 2019 को बिहार दरोगा 2446 का पीटी एग्जामिनेशन हुआ था। उस एग्जामिनेशन के कई चरणों को पार करके 2446 स्टूडेंट ने अपने कंधे पे डबल स्टार लिया था। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट थे जो किन्हीं ना किन्हीं कारण से उस एग्जामिनेशन के कई चरणों में छूटते चले गए थे। साथ ही साथ सत्रह सत्रह वाले दरोगा में भी बहुत सारे स्टूडेंट छूट गए थे और ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल फ्रेश हैं, यंग ब्लड हैं और चाहते हैं कि अपने कंधे पे डबल स्टार सजाएं। तो उन सब के लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है 26 दिसंबर 2021, जो कि पूरे दरोगा के एग्जामिनेशन की प्रक्रिया का पहला चरण है जिसे आपको पार करना बेहद जरूरी है। 40 दिन 45 दिन बोल लें, उससे ज़्यादा समय नहीं है। ऐसे में आपकी तैयारी कितनी हो, कैसे हो, कैसे फोकस करके करें कि आपको 100% श्योरिटी सफलता मिले, इसी के लिए आज मैं इस वीडियो में आपके सामने उपस्थित हूँ। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि इस पूरे एग्जामिनेशन का खाका आपके पास कितना है। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि प्रीवियस ईयर्स का Cutoff क्या है। यदि आपको ये जो लक्ष्य है, ये जो गोल आपको चेज करना है, अचीव करना है, तो उसके लिए तो कुछ बेसिक्स आपको जानना पड़ेगा। तो प्रीवियस ईयर्स का पहले हम लोग Cutoff देखेंगे, फिर देखेंगे जो सब्जेक्ट वाइज कितना क्वेश्चंस पूछा गया था और Strategy क्या होनी चाहिए, और फिर हमारा बुक लिस्ट और टॉपिक क्या होना चाहिए, इसी पर हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं Cutoff की। जहां तक बात, यूआर जो जनरल थे, अनरिजर्व कैटेगरी के थे, मेल थे, उन्होंने 100 क्वेश्चंस में छियासठ दशमलव एक क्वेश्चंस को सही किया था, फिर आपको उनका सिलेक्शन हुआ था पीटी में। अब पॉइंट वन क्यों आ रहा है उसके भी मैं बात करूंगा आगे में, ठीक है ना। उसके बाद जो फीमेल कैटेगरी की थी, उन्होंने यदि 44 क्वेश्चन सही कर लिया था 100 में निगेटिव काटने के बाद, तो उनका सिलेक्शन हो गया था। ईडब्ल्यूएस वाले, ईडब्ल्यूएस वाले इसी मतलब कि चौबीस सौ छियालीस से जुड़े थे, तो ईडब्ल्यूएस वाले ने यदि उन्होंने 58.5 क्वेश्चन सही कर लिया था, ठीक है ना। ये 0.5 0.1 क्वेश्चन क्यों आ रहा है उसमें बताऊंगा। ये क्वेश्चंस है आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस की मैं बात कर रहा हूं, आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस में इतना इन्होंने सही किया था, यानी कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी ने अंठावन दशमलव पाँच क्वेश्चन सही कर लिया था, तो उनका सिलेक्शन हो गया था पीटी में पिछली बार चौबीस सौ छियालीस वाले में। ये जो प्रीवियस ईयर Cutoff में बता रहा हूं, ये Cutoff है आपको चौबीस सौ छियालीस का Cutoff है, ठीक है। ये जो है चौबीस सौ छियालीस एसआई का Cutoff है और अभी तो हम लोग बाईस सौ तेरह में जा रहे हैं। ये जो दरोगा का है ये आपको बाईस सौ तेरह का है, ठीक है ना, जो छब्बीस तारीख को होने वाला है। उसी तरह से बीसी में देख लीजिए, तो बीसी में जो मेल कैटेगरी के कैंडिडेट थे, यदि उन्होंने बासठ दशमलव छः क्वेश्चन सही किया था तो उनका सिलेक्शन हुआ था। और जो फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट थे, यदि उन्होंने छत्तीस दशमलव तीन क्वेश्चंस को सही किया था तो उनका सिलेक्शन हो गया था। अब आते हैं आगे, देख लेते हैं एससी पर। तो एससी में इक्यावन दशमलव नौ क्वेश्चन सही करने पड़े थे और फीमेल को, एससी फीमेल को तीस क्वेश्चन सही करने पड़े थे, ठीक है ना।
एसटी को यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा क्वेश्चन सही करना पड़ता है अंठावन पॉइंट तीन, और फीमेल को तैंतीस पॉइंट पाँच क्वेश्चन सही करने पड़े थे। वहीं डब्ल्यूबीसी एक कैटेगरी होता है जिसमें कि बीसी और ईबीसी महिलाएं होती हैं, उनको बत्तीस दशमलव एक क्वेश्चन सही करने थे आउट ऑफ हंड्रेड, सारे निगेटिव काटने के बाद। और फ्रीडम फाइटर वार्डन जो थे उसमें मेल और फीमेल दोनों को तीस तीस क्वेश्चन सही करने थे, ठीक है ना। तो ये आपका पिछला साल का कट ऑफ है। तो क्या जो बाईस सौ तेरह वाले हैं उनको भी इसी के आधार पर अपनी तैयारी करनी चाहिए? तो बिल्कुल नहीं। जब भी एग्जामिनेशन होता है तो एक ट्रेंड होता है कि पिछले साल का कट ऑफ जो होता है टेन परसेंट एटलीस्ट इंक्रीज कर जाता है अगले एग्जामिनेशन में। ये मैं एक नॉर्मल ट्रेंड की बात करता हूं। अब, अब आप अपवाद हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है ना, उसकी मैं बात नहीं करूंगा। तो आपको टारगेट हाई लेके चलना पड़ेगा। तो ये तो हो गया आपको। अब आपके पास टारगेट कितना होना चाहिए वो भी मैं आगे बात करूंगा। ये आपका कैटेगरी हो गया। अब इतना आपको नहीं, यदि आप इतना चौबीस सौ छियालीस सोचकर चलते हैं तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। कितना होगा मैं आगे जब Strategy पे आएंगे तब वहां पे बात हम लोग करेंगे। अब थोड़ा सा देख लीजिए जो सब्जेक्ट वाइज आस्क क्वेश्चन कितना था दो हज़ार उन्नीस में, यानी कि चौबीस सौ छियालीस वाले में। एक चीज और आप ये लोग ध्यान रखिए कि जो एग्जामिनेशन होता है वो दो शिफ्ट में होता है, और दो शिफ्ट में होने के कारण ही क्या होता है कि किसी क्वेश्चन पेपर में आपको, और इस बार भी आपको दो शिफ्ट में एग्जामिनेशन होने वाला है, छब्बीस दिसंबर को आपको दो शिफ्ट में एग्जामिनेशन होने वाला है। तो दो शिफ्ट में होने के कारण क्या होता है ना कि कोई क्वेश्चन किसी सेट में ईजी और कोई किसी सेट में आपको हार्ड आ जाता है, तो उसके लिए भी थोड़ी समस्या होती है। एक शिफ्ट में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन दो शिफ्ट वाले को प्रॉब्लम होती है। चीज का तोड़ क्या है आपके पास? इस चीज का तोड़ है कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करें। अठारह से बीस के आसपास क्वेश्चन पूछे थे। साइंस में भी पंद्रह से लेकर सत्रह क्वेश्चन अठारह क्वेश्चन पूछे गए थे। ज्योग्राफी, ज्योग्राफी यानी कि ये जो होता है इसमें मतलब वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी दोनों से करीब पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन पूछे गए थे। ये क्वेश्चन वेरिएट करेगा, एग्जैक्ट नंबर नहीं है, बस दोनों का मैंने एवरेज बता दिया है यहाँ पे, लेकिन हाँ इसी के आसपास आपको पूछेंगे। एग्जैक्ट तो है नहीं कि इस बार बीस पूछ दिया तो अगले एग्जामिनेशन में बीस पूछेगा, वो सत्रह भी पूछ सकता है या बाईस भी पूछ सकता है, ये तो आप नॉर्मल सी बात है, ठीक है ना। तो उस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा। पॉलिटी में आपको भी आ, मतलब कि बारह से पंद्रह के आसपास क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है ना। बिहार में आपको तीन से पांच क्वेश्चंस पूछे गए थे, तीन मिनिमम था, चार भी पांच भी हो सकते हैं इस बार। इकोनॉमिक्स में सात से आठ पूछे गए थे। और मैथ, मैथ वाला जो सेक्शन था वो दो हज़ार नौ में उन्नीस में ऐड किया गया था। इससे पहले सत्रह सत्रह में आपको मैथ सेक्शन नहीं था। आप उसके पीटी का सिलेबस भी निकालेगा तो उसमें मैथ रीजनिंग का कहीं जिक्र नहीं है, लेकिन पांच मैथ जो है दो हज़ार उन्नीस में ऐड किया गया था। फिर आपको एस आई में पीटी हुआ तो उसमें भी ऐड किया गया था। उसके बाद पांच पांच मैथ पूछे जा रहे हैं, तो आप मैथ रीजनिंग मान के चलें ये पांच आपको पूछते हैं। तो इस आधार पर आपको सौ क्वेश्चंस का एक मोटा मोटी रफ आइडिया आ जाएगा कि किस सेक्शन से आपको कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये तो आपका हो गया प्रीवियस ईयर का कट ऑफ। फिर आपको मतलब कि किस किस सब्जेक्ट वाइज कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे वो हो गया, ठीक है ना। इसलिए मैंने स्टार मार्क लगा दिया कि दो तीन क्वेश्चंस यहाँ पे अप डाउन हो सकते हैं। चलते हैं अब आ जाते हैं, जब इस दोनों को हम लोग देख लिए तब हमारे पास Strategy क्या होनी चाहिए। पहले आपको बहुत शॉर्ट और स्क्रिप्टेड आप आपको भरना पड़ेगा, ये बात हमेशा ध्यान में रखिएगा।
तो अब इसके बाद हमारे पास Strategy क्या होना चाहिए? तो सबसे पहली बात कि इस एग्जामिनेशन को प्रेशर बिल्कुल भी ना लें, बिल्कुल दिमाग को और मन को शांत रखें और उस अकॉर्डिंग तैयार रखिए करें। अब शांत कहने का ये मतलब नहीं कि आप जाकर सो जाएं, ठीक है ना, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। शांत कि आप इतना ज़्यादा प्रेशर ना ले लें कि भाई हमारा एग्जामिनेशन ही मतलब गड़बड़ा जाए, क्या पढ़ें, अच्छा वो इंसान ये बुक पढ़ रहा है, अच्छा वो इंसान ये कर रहा है, ये नोट्स वो नोट्स, ऐसा कुछ नहीं होता है। अल्टीमेटली ना स्टूडेंट एग्जामिनेशन में जाके देता है, उसका कोई टीचर या कुछ उसका नोट्स एग्जामिनेशन हॉल में एग्जाम जाकर नहीं लिखता है, स्टूडेंट ही लिखता है। तो अपना दिमाग और मन को शांत रखें। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि क्या बारह बारह घंटा पढ़ाया जाए, अठारह अठारह घंटा पढ़ाया जाए, तो नहीं, बिल्कुल नहीं। आपके पास क्वालिटी स्टडी आवर होना चाहिए। क्वालिटी स्टडी आवर का कहने का मतलब है कि आप छः घंटा ही पढ़ें, चार घंटा ही पढ़ें, लेकिन रेगुलर बेस पर पढ़ें। अस्सी अब से यदि आपके पास पैंतालीस दिन समय है, चालीस दिन समय है, तो चार घंटा पढ़ना है, यदि पाँच घंटा पढ़ना है, छः, ऑब्वियसली यदि आपके सिलेबस कवर नहीं होता आपको कुछ तो ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, कवर करना पड़ेगा। पहले तो कवर करना पड़ेगा, फिर उसको रिवाइज करना पड़ेगा, तो समय तो आपको ज़्यादा लगेगा। जो भी समय पढ़ें लेकिन आपको रेगुलर पढ़ना है। चार घंटा ही पढ़े, पाँच घंटा ही पढ़े, लेकिन रेगुलर और क्वालिटी पढ़ें। पंद्रह घंटा पढ़ने से कुछ नहीं है, बारह घंटा पढ़ने से कुछ नहीं है, ठीक है ना। वो चीज़ हमको देखना है, क्वालिटी स्टडी करना है, ठीक है ना। उसके बाद हमेशा पॉजिटिव अप्रोच रखना है। ये कभी मत सोचना है अरे साढ़े आठ लाख स्टूडेंट ने भरा है, साढ़े छः लाख स्टूडेंट ने भरा है तो कैसे होगा, मतलब कि आ, मेरा लास्ट अप्रोच है, मेरा लास्ट टाइम है, आ, मतलब कि दो बार फेल आ गए हो गए हैं, मतलब इस पे, इससे पहले वाले दोनों एग्जामिनेशन में जॉब नहीं है। ये सब प्रेशर जैसे ही आएगा ना आपके दिमाग में तो आपका एग्जामिनेशन खराब हो सकता है। और जो नए स्टूडेंट है ये भी ना सोचे अच्छा मैं तो पहली बार दे रहा हूँ, मुझे तो एक्सपीरियंस ही नहीं है। अरे भाई नए स्टूडेंट ही क्रैक करते हैं, टॉपर बनते हैं, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को कोई, चाहे वो नए स्टूडेंट हो, पुराने स्टूडेंट हो, चाहे पिछले बार फेल कर गए, कोई भी अपने दिमाग पर कोई भी निगेटिव अप्रोच ना आने दे। अच्छा, अब उसके बाद आप जो भी पढ़ें उसको रिवीजन स्टार्ट करें। अभी आपके पास है जो भी सिलेबस छूटा हुआ है उसको आप कवर कर सकते हैं और रिवीजन पर हमेशा जोर रखें। यदि आप 60% नया चीज़ पढ़ रहे हैं तो 40% उसका रिवीजन कीजिए और अंतिम समय में तो आपको रिवीजन रिवीजन ही करना है, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और प्रैक्टिस सेट निश्चित रूप से आप मारें, प्रैक्टिस सेट मारते रहें यदि आप, लेकिन प्रैक्टिस सेट पहले आपको जो सिलेबस है उसको कवर करने के बाद ही प्रैक्टिस सेट मारें, ठीक है ना। सप्ताह में दो चार मार सकते हैं, दो दिन मार सकते हैं। अब है कि मैक्सिमम अटेम्प्ट हमारा कितना होना चाहिए। एक चीज़ तो आपको पता है ना, यहाँ पे निगेटिव यदि आप 10 क्वेश्चंस गलत करते हैं तब जाके आपके एक क्वेश्चंस के नंबर कटते हैं, ये बात आपको पता है। तो आप कोशिश ये करेंगे कि हम मैक्सिमम अटेम्प्ट लें। यदि आप 90 के प्लस अटेम्प्ट करते हैं तो कोशिश करें कि आप 100 अटेम्प्ट लें, ठीक है ना। ये आपको हमेशा पॉजिटिव देकर ही जाएंगे, इतना बात तो तय है, ठीक है। क्योंकि निगेटिव आपको 110 है, यदि आप 10 क्वेश्चंस गलत करते हैं तब आपके एक क्वेश्चंस के मार्क्स कटते हैं। तो इसलिए अटेम्प्ट में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मैक्सिमम अटेम्प्ट लेना ही चाहिए इंसान को, ठीक है। अब है, हम मैंने कहा था कि यहाँ पे कि आगे बताऊंगा कि आपके पास स्कोर कितना होना चाहिए। तो देखिए स्कोर तो एक नॉर्मल चीज़ है, ठीक है ना। यदि मैं आपको बोल दूं कि 80, 85 या 90, ऐसी गलत बात है, ठीक है, क्योंकि दो तीन चीज़ें फैक्टर करती हैं। पहला, एग्जामिनेशन का एग्जामिनेशन के दिन का आपका प्रिपरेशन, आपका माइंड क्या है, क्वेश्चंस का लेवल क्या है, बहुत सारी चीज़ें फैक्टर करती हैं, ठीक है ना। तो ऑल दो हमको आगे बढ़ना है, लेकिन कितना आगे बढ़ना है, तो कम से कम आप ये टारगेट लेकर चलें कि आप किसी भी कैटेगरी में हैं, वर्तमान में जब आप प्रैक्टिस सेट बना रहे हैं तो धीरे धीरे अपना अप्रोच जो लेकर जाएं, वो लेकर कितना तक जाएं, तो कम से कम आप 75 से 80 के बीच में कोशिश करें कि इतना सारा निगेटिव काटने के बाद हमारा क्वेश्चन जो हो सही हो जाए। 75 से 80 के बीच में कम से कम हमारा सही होना चाहिए मिनिमम, ठीक है ना। ऑल दो एग्जामिनेशन हॉल में आप इस चीज़ को मत याद रखिएगा, इस चीज़ को तो भूल ही जाइएगा, लेकिन अभी प्रैक्टिस सेट के दौरान, क्योंकि आप क्या प्रैक्टिस करने का क्या मतलब है कि आपने पिछले गलती की उसको इंप्रूव करके आप एक सीढ़ी आगे बढ़े, एक सीढ़ी आगे बढ़े, तो आप कम से कम 75-80 के बीच में लाने की कोशिश करेंगे अभी वर्तमान में, ठीक है ना। लेकिन मैं यहाँ पर भी बोल रहा हूँ कि सेट पर डिपेंड करेगा, आपका किसी का सेट का क्वेश्चंस का कुछ अलग लेवल होगा तो वो आपको कम भी जाएगा, ठीक है ना। और एग्जामिनेशन हॉल में आपको ये तो सोचना ही नहीं है 75-80, ये फिलहाल मैं अभी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। Strategy. अब हम लोग बात करते हैं बुक्स और टॉपिक्स। बुक्स और टॉपिक्स पर बहुत सारी बात हुई, लेकिन आज बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा। आप any publication which you preferred, आप जो भी पढ़ते हैं, मान लीजिए आप आ, मतलब कि घटना चक्र का पढ़ते हैं तो घटना चक्र का अलग अलग आता है, सब्जेक्टिव अलग अलग आता है, यदि उसमें आप माहिर हैं तो उसी को पढ़िए, आप लूसेंट पढ़ रहे हैं तो लूसेंट को पढ़िए, आप क्रॉन पढ़ रहे हैं तो क्रॉन, मतलब अभी पढ़ते आ रहे होंगे ना, क्रॉन पढ़ रहे हैं तो क्रॉन को पढ़िए, आप एनसीईआरटी सार संग्रह पढ़ रहे हैं तो सार संग्रह को पढ़िए। मतलब आपने जो भी बुक लिया है जीएस के लिए अभी पहले से पढ़ते आ रहे हैं उसी को अच्छे से कवर करें, ठीक है। दो बार तीन बार प्रैक्टिस कर लें, और फिर आपको लगता है कि भाई हमको आगे बढ़ना है तो मार्केट में बहुत सारा अवेलेबल है बुक, उसको आप देख लें, ठीक है ना। तो अभी ज़्यादा बुक पर उस पर बात नहीं होगी। हाँ, Current Affairs पर आप जरूर देखें, Current Affairs पर आप देख लें कि आप एक स्पीड का करंट आता है अप टू डेटेड, कम से कम, चूंकि 26 दिसंबर को एग्जामिनेशन होने वाला है तो नवंबर तक के करंट को आप अच्छे से कर लेंगे, यानी कि मार्च 2021 से लेकर के नवंबर 2021 तक के Current Affair को अच्छे से कर लेंगे, ठीक है ना। ये आया है उसको भी देख लेंगे, और एडिटोरियल का फिर से आएगा एग्जामिनेशन के आसपास फिर से आएगा। बिहार स्पेशल की करंट की जहां तक बात है तो बिहार और जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है बिहार स्पेशल से वो बहुत ही पॉपुलर होता है, तो इसमें भी आपको घबराना नहीं है। पॉपुलर किस्म के क्वेश्चन होते हैं तो आप देखते रहेंगे यूट्यूब चैनल वगैरह पर, या फिर कोई बुक मिलता है जहाँ पर बिहार से संबंधित कोई करंट वगैरह है, महत्वपूर्ण घटनाएं हैं पेपर वगैरह में, तो उस चीज़ को दिमाग में रखेंगे ताकि उस समय आपको यदि कोई पूछ दे तो दिक्कत ना हो, ठीक है ना। कोई भी इवेंट महत्वपूर्ण होता है तो वो भी करंट बन के आपको उस समय आएगा, तो उसको भी आप देख लीजिएगा, 3 से 4 क्वेश्चन हो जाएगा। अब इसके अलावा कुछ टॉपिक्स को आपको बहुत अच्छे से कर लेना है, अब वो किसी भी बुक से आप करें। पॉलिटी को बहुत अच्छे से कर लेना है, ठीक है ना। ज्योग्राफी को भी बहुत अच्छे से कर लेना है, जिसमें कि आपको भारत का भूगोल बहुत अच्छे से करना है। साइंस और मॉडर्न हिस्ट्री, इन चारों सेक्शन को बहुत अच्छे से आपको करना है, चाहे आपको लूसेंट से करें या फिर आपको घटना चक्र से करें या फिर किसी चीज से करें, आपको अच्छे से कर लेना है। कौन कौन सा? पॉलिटी, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में दोनों हो गया आपका, मतलब कि भारत का भूगोल भी हो गया और आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी भी हो गया, मॉडर्न हिस्ट्री हो गया, ठीक है ना। उसके बाद मैथ रीजनिंग, ये मतलब चूंकि मैथ ही है, हो सकता है कि रीजनिंग भी एक दो ऐड कर दे, तो पांच जो क्वेश्चंस होते हैं वो किसी भी कीमत पर गलत नहीं होने चाहिए आपके। इजी नेचर के क्वेश्चंस होते हैं लेकिन वो आपके गलत नहीं होने चाहिए। वो पांच क्वेश्चंस गलत होते हैं तो आपको सीधे बैक कर देगा, बाहर कर देगा, ठीक है ना, क्योंकि वो इजी नेचर के क्वेश्चंस होते हैं तो मैक्सिमम लोग वो सही करके आते हैं, तो वो आपको गलत नहीं होने चाहिए। तो थोड़ा सा ये भी देखते रहिएगा। इन्वायरमेंट में आपको क्या क्या देखना है, जैसे कि भारत के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सब ध्यान से सुनिए, ठीक है ना। इसको आप लोग कहीं चाहें तो नोट्स भी कर लें या वीडियो को पॉज करके आप उसको लिख भी सकते हैं। महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान, भारत के मैं संबंध में बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है ना, बायोस्फीयर रिजर्व्स, अभी जो भी अपडेट आ रहा है, कितना मतलब कि आर्द्रभूमि क्षेत्र हो गया, रामसर साइट हो गया, ये सब भी आपको याद करके रखना है, ठीक है ना। उसके बाद आपको पर्यावरण संरक्षण के कुछ जो नियम लॉ वगैरह हैं वो, जैव विविधता के संदर्भ में कानूनी प्रयास जो भी कानूनी हुए हैं या इंटरनेशनल कन्वेंशन हुए हैं या नेशनल कन्वेंशन हो गए, वो सब हो गए। अंतर्राष्ट्रीय प्रयास, पर्यावरण प्रदूषण, ठीक है ना, महत्वपूर्ण प्रदूषण तत्व। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट वगैरह में जो झील है, जो पहाड़ है, पहले तो दक्षिण भारत का पूछता था, अब नॉर्थ ईस्ट वगैरह का पूछने लगा है। तो भारत के भूगोल के संबंध में आपको मैंने कहा और उसी में पर्यावरण को भी ऐड करके आप लोग पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है ना। टारगेट हमेशा रखें कि हमको स्कोर मैक्सिमम करके आना है, ठीक है ना। किसी एक स्कोर पर ना अटक जाए कि 80 हो 85 हो, तब वो आपके लिए क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा बर्डन कर देगा। ये आप ध्यान रखिएगा, एक्स्ट्रा बर्डन अपना आप पर नहीं लेना है, मैक्सिमम स्कोर करना है। और इन जो चीज़ें मैंने आपको बताया है उसको आप फॉलो कीजिए, आपकी सफलता निश्चित है। टाइम वेस्ट बिल्कुल ना करें और हमेशा अपने आप में एक कॉन्फिडेंस रखें कि मेरा एग्जामिनेशन क्लियर हो रहा है, मैं पीटी एग्जामिनेशन क्लियर करूंगा, मेंस करूंगा और दरोगा अपने आप को अपने मतलब कि कंधे पर डबल स्टार लूंगा। ये अप्रोच हमेशा रखें और बहुत कूल रहें, ठीक है ना। अभी से आप जब पढ़ते चले जाएंगे तो अंतिम समय में आपको जो है बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा बर्डन नहीं लेना पड़ेगा और आपके एग्जामिनेशन ईजी वे में निकल जाएंगे। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट के पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बहुत पढ़ा हुआ है, लेकिन अंतिम समय का प्रेशर हैंडल नहीं कर पाता है और वो खराब हो जाता है, उसका एग्जामिनेशन खराब हो जाता है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है और जम के तैयारी कीजिए, पूरा जी जान झोंक दीजिए, हंड्रेड परसेंट सफलता आपकी निश्चित है, कोई नहीं रोक सकता है। याद रखें, जो भी बेस्ट होगा, जो भी फिटेस्ट जो सर्वाइवर वाला जो रूल है, जो भी बेस्ट होगा वही फिर बाईस सौ तेरह बन के आएगा। ये बात तो अपने दिमाग में रख लीजिए। तो आपको खुद से फाइट करना है, अपने आसपास से फाइट करना है और धीरे-धीरे खुद के कमियों को सुधारना है और बेस्ट बन के बाहर निकलना है इन 45 दिनों में। फिर आगे जो आपका मेंस होगा उसमें और जो फिजिकल होगा उसमें, और अपने कंधे पे डबल स्टार लेना है। तो इन्हीं पूरे गाइडलाइन के साथ, बातों के साथ आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। यदि आप चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।